मतलब मन थोड़ा शांत शांत हो गया तो अब जाएंगे घर क्योंकि हम मैं एकदम एक्टिव हो गया भाई पूरा पहले मतलब थोड़ी सी थकान से भी थी और कुछ ओ है गाइस गुड़ मोनिंग कैसे हो सब आई होप बढ़िया होंगे तो मैं एकदम मजे में हूँ और अभी टाइम हुआ है दस आप देख सकते हो दस वजगी और आज का व्लोग स्टार्ट हो रहा है दस वजए से क्योंकि मतलब थोड़ी जर में मिलको जाना मार्किट में ब बना लेते हैं और अब तक प्यूस भी श्कूल में गया हुआ है वो दिन में आएगा बार एक बिजे तक तो उसके साथ फिर से बदल अब एक नहीं जगा पे जाएंगे और आपको भी लेके चलेंगे तो अब जाएंगे हम तो बस जाएंगे आपको भी जाएंगे तो चले झालते हैं वेजु जलते हैं लंच क्योंकि दो बज़ की भाई भूग तो भाई सब को लगते हैं इंसानी हूं दिन में पूतल पूरा घुमना पड़ता है तो ठक जाता हूं यार मैं जले चलते हैं पहले करते हैं लंच और मिलता से लिश करने के बाद तो चले चलते हैं कि अब बज़े है शाम के पांच और प्यूश अभी तक भी नहीं आया पतानी शायद स्कूल से आके पतानी शायद उसकी नाननी की तब इतकर होती वां गया होगा तो शायद इसलिए नहीं आपाया होगा मतलब मैं तो वेट कर रहा था कि मतलब उसको गूमने लेके जाओंग तो चलिए भी मेरे को अकेली जाना पड़ेगा भाई गूमने क्योंकि वो तो है नहीं शायद गूमने ना जा पाऊंग तो मतलब कोई और काम जाना पड़ेगा तो चलिए पहले आपको भार कर मोसम दिखा देता हूं कैसा तो है ये लड़र की आप काई पार्क में क्योंकि मतलब फीच तो है नहीं मकेलाई था शक्ता छलो गूबने चलते हैं और मैंने अपको बता देता हूं कर दोकिसी से कुर्द्टां शाले किसी को इंप ताना जाक्टा था 안독रा Уब्हART को प्राइए उन अगर आफशयों को हम तो आप कभी भी बाइक उठाइए अगर पारक आपके पास है तो बतलब चपल जुथी जो भी पहने आपको पहने आपको पहने और पारक के उचल दिये मतलब वहां जाके कुछ अलगी मतलब फील होता है जैसे कि हम नए-ने लोगों से मिलते हैं नए-ने फेज देखते हैं ब अब फील देख सकते हैं चोड़े बच्चे खेल रहे हैं यहां पर मैं थोड़ देर शांती होके बैठ हूंगा चाल क्यों आक मिल देखिए मतलब अब स užले होले लग रहे हैं तो भाई मैंधी थोड़ा मतलब DIY अजीब सफीक हो फील हो रहा था है । के लावा किते हारे एक किसी से शेयर करता है और कोई शेयर नहीं करता है अगर जो बंदे शेयर करते हैं। पूर निकल दीजिए जाना है मतलब दाई बट निकल दीजिए नहीं लोगों से देखके बच्चों को खेलते देखके 20 मिंट मतलब मन थोड़ा शाल्ट साल्ट हो गया तो अब जाएंगे घर क्योंकि हम मैं एक दम एक्टीव हो गया भाई पूरा अले मतलब थोड़ी सी थका अब जाएंगे घर वाई दर तो पांटी बड़ा आप वाया देखको यह रहा है इसको कैसे बाई उत्ते ना की लिए हो जाएंगे बच्चे खेल रहे हैं आपको दिख भी रहे होंगे तो चलिए चलते हैं आप ग्रील पार करना पड़ेगा तो 20 मिंट मैस मतलब नए नए हाला कि मैं उनको जानता भी नहीं हूं बट फिर भी ने ने चेहरे देखके बच्चों को खेलता देखके अपने अंदर से अलग एनर्जी अक्टिव होती है और जिस्ते की मतलब जो बंदा टेंसें में हो या और कोई बात होना तो उस्टे थोड़ा हलका लगा सा फील होता निकल दीजी नहीं तो जाएंगे कहीं तो मतलब उस टेंसन से दूर कहीं तो जाएंगे जा मतलब हमको फोड़ा हलका सबीलो वोड़ा मतलब यार कैसे बताओं मतलब अच्छा फीलो मतलब ऐसा सा तो बस आज के लिए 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 उन्पनाई और मिलता आप से घर जाने के बात तो चलिए चलते हैं क्योंकि यह से दूर है मैं पार्क में आया हुआ था तो लगेगा मेरे को 20-25 मिनिट तो चलिए चलते हैं बाई बाई तो गाइस अभी हम आये थे घर और मतलब बाहर तो आज मोसम फिर भी ठीक है थोड़ा थोड़ा सा क्योंकि थोड़ी ठंडी से तो अभी माया था घर और मैं नहां के रेड़ी हो गया हूं और भाई साब पिछे पंकज फॉन में लगा हुआ शायद नहीं क्या करते हैं और बाहर बावी बरतन दो रही है और मम्मी खाना का रही है तो टाइम हुआ है साड़े आठ तो हमारे दिनर का टैम हो गया है तो च स्कूल से भी शायद लेट आये था शायद उसके बाद से मेरे को दिखा है तो चलो कोई बात नहीं कल मिलेंगे तो पूछेंगे उससे क्या बात हो गई थी क्यों नहीं आया तो चलिए इसे लोग करते हैं और बोड़े पसंद वीडियो को लाइक करे दिए जाना में वीडि इसक्राइब गयाँ जी मिलते हैं नेक्ट लोग तो अब ते के लिए गुड़नाइट वावे टेक कर लव यू ओल